नमस्कार, मैं हूँ जम्मू आनंद, करता हूँ सीधी बात। आखिरकार वही हुआ जिसका अंदेशा था कि मोदी सरकार राहुल गांधी को चुप कराना चाहती थी, जबान बंद करना चाहती थी, लेकिन वो जानती थी कि राहुल गांधी का जबान तो बंद नहीं किया जा सकता है, तो फिर क्या किया जा सकता है? तो दो चीज किया जा सकता है। एक तो राहुल गांधी को संसद से बाहर किया जा सकता है, उनका सांसद पद छीना जा सकता है, और दूसरा छह साल तक चुनाव लड़ने से रोका जा सकता है। मोदी सरकार को ऐसा लगता है, यह कहकर, ये करके उन्होंने बहुत बड़ी मैदान मैदान जंग जीत ली है, तो गलतफहमी में है। जिस देश के अंदर इतने मसले चर्चे में हो, सरकार की इतनी नाकामियाँ जग जाहिर हो, जब मोदी अदानी के रिश्ते पर लोग सड़कों पे बहस कर रहे हो और ये सरकार बोलना नहीं चाहती, उलट मोदी अदानी के रिश्तों पर जो चर्चा करे उस पर वो कार्रवाई करना चाहती है। अब ऐसा लगता है कि जब हिंडनबर्ग के बाद और उसके बाद फिर किरण पटेल का जो प्रकरण सामने आया, मोदी सरकार, बीजेपी की सरकार, अमित शाह, इनकी स्थिति इतनी बुरी हो गई कि जो ना उगल सकते हैं और ना ही निगल सकते हैं। और अदानी की घटना ने सूट बूट की सरकार को पूंजीपति के दलाल सरकार तक जो एक नैरेटिव बना और उसके चलते मोदी की छप्पन इंच सीना, ये सीना ना होकर छप्पन इंच का, उस सीने में छप्पन छेद वाला सीना जो उसकी असलियत अब इस देश के सामने आ गई, तो फिर ऐसा दिखता है, अब प्रतीत होता है कि राहुल गांधी जिन मुद्दों को लेकर वो मोदी पे हमलावर है, राहुल गांधी जिन मुद्दों को लेकर इस देश के अवाम के साथ सीधी बातचीत कर रहे हैं और मोदी अमित शाह को कटघरे में खड़ा कर दिए हैं, जिसका मुकाबला अब ये सरकार करने की स्थिति में नहीं है। अडवाणी अडानी से ना दूरी वो बना सकते हैं, ना हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को स्वीकार करने की स्थिति में है। लेकिन राहुल गांधी ने जो मुद्दे उठाए, उन मुद्दों पर कोई जवाब नहीं मोदी दे रहे हैं। इसका मतलब यह है कि कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष रूप से भारतीय जनता पार्टी की सरकार राहुल गांधी के द्वारा उठाए हुए मुद्दे को उन्होंने स्वीकार कर लिया है। जिस राहुल गांधी को देश के प्रधानमंत्री ने 2014, 15, 16 में पप्पू करके पूरे देश में उनकी प्रतिमा के साथ खिलवाड़ करने का काम किया, उन्हें इस बात का अंदाजा ही नहीं लगा होगा कि यही वो पप्पू देखते देखते मोदी मोदी सरकार, भारतीय जनता पार्टी सरकार के आंखों का सबसे राहुल गांधी एक ऐसे शख्सियत के रूप में उभर उठेंगे जिनसे आंख मिलाकर बात करना मुश्किल हो जाएगा। और इस लोकशाही में जो सरकार संसद के अंदर जवाब देना नहीं चाहती हो, लोकशाही के अंदर जिस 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 देश में सरकार खुद संसद चलने नहीं देती हो, ऐसे सरकार कुछ और नहीं, एक तानाशाही की ओर बढ़ने वाली सरकार, जो सरकार इस देश के अंदर हिंदू मुस्लिम का माहौल बनाने का पूरा प्रयास करती हो, जिसकी मीडिया चौबीसों घंटे इस देश के अवाम को भावनिक रूप से, मानसिक रूप से द्वेष और घृणा में उलझाए रखना चाहती हो और इस देश के अंदर सवाल पूछने वालों की या तो जेल में रवाना कर दी जाती है या फिर अगर सांसद हो तो सांसद का पद छीन लिया जाता है। तो मान लो कि उस देश में फांसीवाद दस्तक दे चुकी है। भारत में शायद फांसीवाद का चेहरा कुछ और होगा, लेकिन लक्षण वही है दुनिया में जहां जहां फांसीवाद ने दस्तक दी थी। ये पूरी स्क्रिप्ट इस तरीके से शायद लिखी गई कि एक लोअर कोर्ट सूरत का, जेएमएफसी का कोर्ट, जिस पर कल तक रोक रख गुजरात हाई कोर्ट की रहती है, लेकिन गुजरात हाई कोर्ट 21 फरवरी को वो रोक हटा देती है और एक महीने के भीतर निचली अदालत एक ऐसे भाषण, जिस भाषण में राहुल गांधी ने नाम लिए हैं, उन नामों से जुड़े हुए हुए या उनके नज़दीकी या उनके परिवार के किसी ने भी ये नहीं कहा कि राहुल गांधी के वजह से उनके घर के एक सदस्य का अवमानना हुआ है, उनके वजह से परिवार का डिफेमेशन हुआ है, अवमानना हुआ है, इसलिए राहुल गांधी पे कार्रवाई करो। लेकिन एक ऐसा व्यक्ति कोर्ट पहुंच जाता है जिसका नाम राहुल गांधी ने अपने भाषण में नहीं लिया। ये संयोग हो सकता है कि उनका भी सरनेम मोदी हो, ये तो संयोग है। और ऐसे जिनका कोई लोकस नहीं है, उनकी सुनवाई पर उस कानून के तहत जो सबसे ज्यादा सजा हो सकती है वो सजा सुनाकर दोनों ढंग से कि एक तो गुनाह कबूल और दूसरा क्योंकि गुनाह किए हैं तो उसके लिए सजा, तो सजा पर तो तीस दिन की मोहलत है, लेकिन गुनाह तो सिद्ध, क्योंकि राहुल गांधी ने पहले ही कह दिया था कि मैं सावरकर नहीं हूं या सावरकर की धारा का नहीं हूं जो माफी मांगने का इतिहास है। मैं सत्य पे चलूंगा और चाहे सत्य कितना भी मुश्किल हो, उन मुश्किलातों का मैं सामना करूंगा, लेकिन माफी नहीं मांगूंगा। और माफी नहीं मांगने की कीमत हद से ज्यादा अंग्रेज तो फांसी देते थे, लेकिन इस लोकशाही में एक फांसीवादी सरकार हद से ज्यादा संसद से सांसद का पद छीन ले, छीन सकती है, हद से ज्यादा एक चुनाव लड़ने से रोक सकती है, लेकिन ये फांसी दे नहीं सकती, ये बोलने पे रोक नहीं लगा सकती। और इस देश के संविधान ने एक नागरिक होने के नाते जो विचार करने की, लिखने की, बोलने की, अभिव्यक्ति व्यक्त करने की जो मूलभूत अधिकार बहाल किया है, उसको ये सरकार नहीं छीन सकती है। इसलिए अगर मोदी सरकार को ये लगता होगा कि राहुल गांधी ने उठाए हुए सवाल राहुल गांधी के सांसद पद रद्द करने से ही मर जाएंगे, तो ये बहुत बड़ी भूल और गलतफहमी है। मुझको लगता है कि ये एक ऐतिहासिक भूल मोदी सरकार ने की है और सत्ता के नशे में चूर सत्ताधारी अब अपना विवेक, होश हवास खो गया है, संभल नहीं रहा कि क्या करें क्या ना करें। ऐसे अवस्था में एक के बाद एक गलतियां वो करते जा रहे हैं और ये गलती भले उसके आड़ में न्यायालय का निर्णय हो या कानून का प्रावधान एक आड़ है, लेकिन असली मंशा यही थी कि राहुल गांधी को चुनाव से रोकना। लेकिन ये सरकार राहुल गांधी को प्रचार करने से नहीं रोक सकती है। ये सरकार राहुल गांधी को इस देश की जनता के साथ बात करने से रोक नहीं सकती है। ये सरकार राहुल गांधी को अडानी और मोदी के रिश्ते पर बोलने से नहीं रोक सकती है। और जैसा मैंने कल कहा था कि सूरत के इस फैसले से राहुल गांधी और ज़्यादा मजबूत और प्रखर होके निकलेंगे और आज के लोकसभा के सभापति के द्वारा जिस फुर्ती से कानून को लागू करने के नाम पर लोकसभा के सचिवालय ने राहुल गांधी को पत्र लिख दिया कि आज से आपका संसद में सदस्यता खत्म हो गई है तो मुझको लगता है कि आज के बाद राहुल गांधी और ज़्यादा मुखर आत्मविश्वास से लबालब होकर इस देश की जनता के सामने अदानी और मोदी के रिश्ते और अदानी के चलते इस देश का जो वित्तीय संस्थाएँ हैं, इस देश के संसाधन किस तरीके से कौड़ी के मोल अदानी को दे दिए गए और उसका खामियाजा हिंडनबर्ग के रिपोर्ट आने के बाद जो भुगत रहे हैं, इन तमाम मुद्दों पर ज़्यादा मुखर होकर चर्चा होगी और 2023 के अंदर जिन भी राज्यों में चुनाव है, उसके बाद 2024 में राहुल गांधी, मुझको लगता है कि एक ध्रुवीकरण देश के अंदर की जो राजनीति में जो चहल पहल हो रही है, एक ध्रुव बन के, एक टोक बनकर जिनके इर्द गिर्द 2024 की पूरी चुनाव की प्रक्रिया 2024 की चुनाव की पूरी प्रक्रिया मोदी के इर्द गिर्द नहीं होगी। 2024 के चुनाव की सारी प्रक्रिया और राहुल गांधी के इर्द गिर्द ही बुनी जाने वाली है। आज के इस फैसले से मोदी सरकार ने राहुल के लोहे को मान लिया है, राहुल के सवालों को स्वीकार कर लिया है, राहुल ने उठाए हुए मुद्दे को उन्होंने स्वीकार कर लिया है और राहुल को एक ताकतवर राजनेता के रूप में उन्होंने स्वीकार कर लिया है। उस डर से आज बीजेपी की सरकार ने, मोदी की सरकार ने एक ऐतिहासिक ब्लंडर जिसको कहेंगे वो किया है। देखते हैं आने वाले दिनों में किस तरीके से इस देश की राजनीति बदलती है, किस तरीके से इस देश की राजनीति में मोदी जनता को उन सवालों का जवाब देंगे जिन सवालों को राहुल गांधी ने उठाया है। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे। धन्यवाद।